जय हिंद प्यारे साथियों, यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ UP Police Constable की न्यू वैकेंसी के बारे में। तो आप सभी को पता है कि छब्बीस हज़ार सात सौ चौवालीस वैकेंसी की उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा घोषणा कर दी गई है और बहुत ही जल्दी इसके जो पदों पर विज्ञप्ति जारी कर दी जाएगी और आपसे इसके लिए आवेदन मांग लिए जाएंगे। लेकिन अब यहाँ पे बात आती है कि कैसे आप UP Police Constable की तैयारी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को कंप्लीट गाइड करने वाला हूँ और आप सभी को बताने वाला हूँ कि कौन-कौन सी बुक वगैरह को यूज़ करके आप सभी इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं और लगभग तीन से चार महीने की तैयारी में लगभग आप दो सौ पच्चीस से दो सौ तीस तक का आराम से स्कोर कर सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम को क्रैक करने में और आपको सिलेक्शन देने में हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे आप सभी को बताते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करूँ सिलेबस के बारे में, क्योंकि सबसे पहले सिलेबस के बारे में जाना जरूरी है कि इसका सिलेबस क्या होता है, कौन-कौन से टॉपिक आते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप सभी को बता दें, टोटल जो प्रश्नों की संख्या होती है वो डेढ़ सौ प्रश्नों की संख्या होती है। हर एक प्रश्न के लिए आपको दो नंबर दिए जाते हैं, यानी टोटल तीन सौ नंबर का आपका पेपर होता है और उसकी समय सीमा जो होती है वो दो घंटे में आपको पेपर पूरा करना होता है।
इसके लिए वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग रखी गई है, जिसमें प्रत्येक गलत उत्तर के लिए आपका आधा नंबर काट लिया जाता है।
और वहीं पे मैं सब्जेक्ट की बात करूं तो यहाँ पे आपके चार सब्जेक्ट होते हैं, हिंदी, जीके, रीजनिंग और मैथ। ये आपके टोटल चार सब्जेक्ट हैं। अब इसकी बात करें कि कितने कितने क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो वहीं पे मैं बात करूं जीके, तो जीके में आपके अड़तीस प्रश्नों की संख्या होती है, हिंदी में सैंतीस प्रश्नों की संख्या होती है। वहीं पे मैथ की बात करूं तो मैथ में आपके प्रश्नों की संख्या अड़तीस होती है और वहीं पे अगर मैं बात करूं आपके रीजनिंग में तो रीजनिंग में सैंतीस होती है, यानी अड़तीस सैंतीस अड़तीस सैंतीस इस प्रकार से टोटल आपकी जो प्रश्नों की संख्या हो जाती है वो डेढ़ सौ हो जाती है और टोटल आपके नंबर हो जाएंगे, हर एक के लिए दो नंबर दिए जाएंगे तो तीन सौ नंबर आपके हो जाएंगे। तो ये आपका कंप्लीट सिलेबस होता है। तो मैथ की अगर मैं बात करूं तो बहुत से लोग बोलते हैं कि अट्ठारह जो प्रश्नों की संख्या होती है वो रीजनिंग में होती है, मेंटल एप्टीट्यूड में आती है। तो वो सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं कि आप किस में लेते हैं। मैं उसे मैथ में मानता हूँ कि मैथ के ही टोटल अड़तीस मानेंगे और सैंतीस जो आपके मानेंगे वो रीजनिंग के मानेंगे। तो ये कंप्लीट हो गया आपका सिलेबस। सिलेबस आप समझ गए होंगे। अब इसके बाद बात आती है कि कैसे आप तैयारी कर सकते हैं, कितने घंटे आपको पढ़ना रहेगा और कौन-कौन सी बुक आपको यूज़ करनी रहेंगी। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बुक के बारे में बात करूं तो सबसे पहले मैं बात करूंगा आपकी जीके के लिए कि जीके के लिए कौन सी बुक आपको यूज़ करनी चाहिए। तो सबसे पहले one of the best book आपके लिए रहेगी लूसेंट की बुक। लूसेंट की बुक यूज़ करते हैं तो आप सभी को पता है कि ग्रुप सी और डी के लिए लूसेंट से बड़े आपके लिए कोई बुक नहीं हो सकती, जिसमें आपका पूरा स्टैटिक और जितने बार आपके सब्जेक्ट वाइज जितने बार टॉपिक होते हैं सभी टॉपिक क्लियर हो जाते हैं। तो आपकी लूसेंट बुक बेस्ट रहेगी आपकी जीके के लिए। साथ ही में अगर आप घटना चक्र यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, बाकी का मुझे लगता है लूसेंट आप सभी के लिए सफिशिएंट बुक रहेगी। इसके बाद बात आती है हिंदी की। तो हिंदी के लिए मैं आप सभी को बता दूं, हिंदी के लिए भी आपको लूसेंट की बुक यूज़ करनी है और लूसेंट से अगर आपका काम चल जाता है तो ठीक है, अगर नहीं चलता है तो आप घटना चक्र की एक हिंदी स्पेशल आती है तो वो वाली बुक परचेज करके पढ़ सकते हैं। इसके बाद अब बात आती है आपकी कि आप मैथ के लिए कौन सी बुक यूज़ करनी है। तो मैथ के लिए मैं आप सभी को बता दूं, आर एस अग्रवाल बेस्ट बुक है एकदम, मुझे नहीं लगता कि उससे ज़्यादा आप सभी को कुछ पढ़ने की ज़रूरत है। तो आराम से आपका आर एस अग्रवाल से पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और प्रीवियस ईयर के पेपर देख लेना, प्रीवियस ईयर के लिए मैंने आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप प्रीवियस ईयर के सभी पेपर फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। आप बस वन क्लिक करिएगा, एक क्लिक में ही आप सभी रीडायरेक्ट हो जाएंगे और वहाँ से जाके सभी जो प्रीवियस ईयर के पेपर हुए हैं वो डाउनलोड हो जाएंगे। तो आप सभी को पता चल जाएगा कि किस टाइप के आपके प्रश्न आते हैं और किस लेवल के आपसे पूछे जाते हैं। मैथ की बात हो गई, फिर लास्ट में आपकी जो बात आती है वो आती है रीजनिंग की। तो रीजनिंग के लिए आप अरिहंत की बुक यूज़ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं आता और उसमें से बहुत सारे प्रश्न आपको सेम टू सेम देखने के लिए भी मिल जाते हैं। तो ये तो हो गई कंप्लीट आपकी बुक की बात और आपको सिलेबस बता दिया। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको फॉलो करनी होंगी। तो देखिए, पहली बात तो मैं आप सभी को बता दूं कि बहुत सारे लोगों से जब आप पूछेंगे तो वो आपको बता देंगे कि मैं छः से सात घंटे पढ़ता था। तो इस बात को अपने दिमाग में ना बैठाएं कि वो छः से सात घंटा पढ़ता था तो आपको भी छः से सात घंटा पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि हर किसी की क्षमता अलग अलग होती है। तो कोई चार घंटे में काम कर सकता है, कोई छः घंटे में काम करता है, कोई उसी काम को तीन घंटे में कर सकता है। तो ये खुद की क्षमता आपको पहचाननी होगी कि आप कितने काम को कितने कम समय में करेंगे या ज़्यादा समय में करेंगे, तो उसी के हिसाब से आपको पढ़ना रहेगा। तो ऐसा नहीं है कि सामने वाले ने बोल दिया कि मैं दो घंटे पढ़ता था तो दो घंटे पढ़ें या चार घंटे पढ़ें। खुद की क्षमता को खुद पहचाने कि आप कितने घंटे में उस काम को कर सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप तय करें कि आपको कितने घंटे पढ़ना चाहिए और कितने घंटे कंटिन्यू आप पढ़ सकते हैं। तो ये बात हो गई आपकी मेन जो बात थी। इसके बाद बात आती है, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि इसके लिए कोचिंग हमें जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो देखिए, कोचिंग जाने का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है कि आपका टाइम टेबल बना रहता है। अगर आप घर पे रह के अपना टाइम टेबल बना सकते हैं और उस टाइम टेबल में कोई भी डिस्टर्बेंस किसी भी तरीके का नहीं है तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है। आप घर पे रह के भी इस एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन कोचिंग जाना इसलिए बेहतर होता है क्योंकि जब आप कोचिंग पे जाते हैं तो आपका जो शेड्यूल होता है वो बना रहता है और प्रॉपर टाइम पे आप सारी चीज़ों को फॉलो करते हैं। That's why ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होता है। लेकिन फिर भी अगर आप फॉलो कर सकते हैं तो आप घर के घर पे रह के भी आराम से तैयारी कर सकते हैं। साथ ही मैं आप सभी को बता दूं कि देखो, फालतू की जो एडवाइस होती हैं उनसे आप सभी को ज़रूर बचना होता है, क्योंकि जितने लोगों से आप सलाह मांगोगे उतने लोग अलग अलग टाइप से आपको एडवाइस देंगे और होगा क्या कि आप उसमें से किसी एक को भी फॉलो नहीं कर पाओगे। तो इसी की वजह से क्या होता है कि हम बहुत पीछे पिछड़ जाते हैं। जैसे कि मान के चलिए अभी आप तैयारी कर रहे हैं जीके की, अभी आपने पूछ लिया कि भाई मेरी पॉलिटी में दिक्कत है, कॉन्स्टिट्यूशन कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, क्या करूं। तो अब सामने वाला किस लेवल से तैयारी कर रहा है और वो किस मूड से आपको बता रहा है आपको नहीं पता। अभी उसने कह दिया कि लक्ष्मीकांत पढ़ लो। अब आप एक चीज़ बताइए, कांस्टेबल के लिए लक्ष्मीकांत पढ़ने की क्या आपको ज़रूरत है? बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अननेसेसरी होगा अगर आप लक्ष्मीकांत की बुक से तैयारी करते हैं UP Police Constable के लिए। तो सबसे मेन चीज़ ये है कि सही जगह पर सही डिसीजन लेना और सही चीज़ के लिए सही चीज़ का यूज़ करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं, क्योंकि देखिए कोई भी बुक हो, बुक आपको हमेशा नॉलेज ही प्रोवाइड करती है, लेकिन सामने वाला कितनी उससे नॉलेज ले सकता है ये सबसे ज़्यादा मेन चीज़ होती है। तो आपको ये सारी चीज़ें देखनी होंगी, जो जो चीज़ें मैंने आप सभी को बताई हैं, जो भी बुक मैंने आप सभी को बताई हैं, वो आपको ध्यान में रख के चलनी पड़ेंगी। और सबसे पहले जो मैंने प्रीवियस ईयर आप सभी को पेपर बताए हैं, वो आप सभी आपकी स्टार्टिंग वहीं से होनी चाहिए। प्रीवियस ईयर जब आप देख लेंगे तो आपको खुद से पता चल जाएगा कि UP Police Constable का लेवल क्या होता है, क्योंकि जब आपको लेवल एक बार समझ में आ गया तो डेफिनेटली आप खुद से कंफर्म कर पाएंगे कि आपके लिए कौन सी बुक बेस्ट है, कौन सी बुक का जो लेवल है वो एग्जाम के हिसाब से सही है। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि आप मॉक टेस्ट ले लें या प्रैक्टिस ले लें, प्रैक्टिस सेट ऑफलाइन ले सकते हैं, बुक वगैरह कोई ले लें, जो भी प्रैक्टिस सेट आपको मिल रहे हो उससे भी आपका काम हो जाएगा, उससे भी तैयारी करते हैं तो भी आपका काम चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट लेते हैं तो और भी अच्छी बात रहेगी, क्योंकि आपकी जो कैलकुलेशन वगैरह होगी और जो आपकी स्पीड होगी वो काफ़ी बढ़िया हो जाएगी। ऑनलाइन में क्या होता है, प्रैक्टिस की मतलब स्पीड की काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। तो उसके लिए देखिए मैं आप सभी को बता दूं, हमारा application है study for dreams, जो कि आपको गूगल प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा। UP Police Constable के लिए भी कुछ टेस्ट सीरीज बनाई गई हैं, तो वो जाके आप ले सकते हैं, वहाँ पे आप सभी को टेस्ट मिल जाएंगे। और इन फ्यूचर बहुत सारे जो टेस्ट होंगे वो भी ऐड कर दिए जाएंगे, तो उसका भी बेनिफिट आप वहाँ पे जाके ले सकते हैं। आप सभी के लिए उसे तैयार कर दिया गया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए कंप्लीट जितनी बार छोटी छोटी चीज़ें थी वो भी मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दी, और उम्मीद करता हूँ कि इसके बाद ये सारी चीज़ें अगर आप फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपको UP Police Constable में सफलता मिलेगी। क्योंकि देखिए पहले के मुकाबले अगर हम बात करें तो वैकेंसी भी आपकी तीन साल बाद आ रही है। और दूसरी बात बात करूँ तो देखिए आधी वैकेंसी है, यानी वैकेंसी की संख्या भी कम हुई है और काफ़ी दिनों बाद आ रही है, तो डेफिनेटली आपको कंपटीशन का जो लेवल होगा वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ देखने के लिए मिलेगा पिछली भर्ती के मुकाबले। तो उसी के हिसाब से आपको खुद को तैयार करना है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। फिर भी किसी तरीके का अगर कोई डाउट रह गया हो और कोई आपकी बात ऐसी रह गई हो जो आप पूछना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपके रिप्लाई कर दूंगा। तो साथियों फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।